स्वागत है साथियों आपका अपने YouTube channel student saathi में। आज हम लोग बात करेंगे Mukhyamantri Civil Seva प्रोत्साहन योजना के बारे में। हर साथी जो लोग बीपीएससी के एस्पिरेंट्स होंगे या जो लोग बीपीएससी की तैयारी कर रहे होंगे, वो या तो इनसे अवगत होंगे इस योजना से, या तो उनको अवगत होना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि प्रीलिम्स का एग्ज़ाम पास करने के बाद आपको मुख्यमंत्री द्वारा एक योजना चलाई जाती है जिसमें आपको पचास हज़ार का एज ए scholarship आपको प्रोवाइड कराया जाता है, ताकि आने वाले मेंस एग्जामिनेशन के लिए एंड इंटरव्यूज़ की तैयारी आप अच्छे से कर सको। तो आज बात करेंगे हम लोग इस योजना के बारे में और अड़सठवीं का पीटी जिन छात्रों ने उत्तीर्ण किया है, छात्र छात्राओं ने, उनको इस योजना का लाभ कैसे मिलेगा, क्या क्या सर्टेन क्राइटेरियाज है, क्या क्या आपको हेल्पलाइन है, क्या आपके लिए सहूलियत प्रोवाइड की जा रही है। इस वीडियो में हम लोग सब चीज़ों के बारे में बात करेंगे। साथ ही साथ कहीं अगर कोई कंफ्यूजन है तो जो हेल्पलाइन नंबर बिहार सरकार के द्वारा जारी किया गया है, हम लोग उसके बारे में भी बात करेंगे। तो बने रहिएगा वीडियो में शुरू से अंत तक का। तो सबसे पहले तो हम लोग ये देख लेते हैं, यहाँ पे बिहार सरकार पिछड़ा वर्ग एवं अति पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग द्वारा निकाला गया, ये जारी किया गया ये नोटिफिकेशन है। आप BC EBC के वेबसाइट पे जाके भी इसको APPLY कर सकते हो। आगे वीडियो में भी हम लोग देखेंगे the step by step procedure to apply for this particular योजना। तो सबसे पहले आप देख लो, एक नोटिफिकेशन है जो जिसमें आपको लिखा गया कि बिहार लोक सेवा आयोग पटना द्वारा आयोजित अड़सठवीं संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा में उत्तीर्ण होने वाले बिहार राज्य के अधिसूचित अत्यंत पिछड़ा वर्ग के स्थायी निवासी अभ्यर्थियों के लिए आवश्यक सूचना। ठीक है, ये ईबीसी के लिए है, ये एक इंफॉर्मेशन है और साथ ही साथ महिलाओं के लिए भी है, उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। ये आपका जो है पिछड़ा वर्ग एवं अति पिछड़ा वर्ग विभाग द्वारा प्रोवाइड किया जाता है और महिलाओं को जो प्रोवाइड किया जाता है, जो छात्राओं को जो scholarship 50,000 का प्रोवाइड किया जाता है, वो बाल एवं महिला विकास विभाग के द्वारा कराया जाता है। आप इसमें देख सकते हो। और वीडियो कंटिन्यू नहीं आ पा रहा था, इसके लिए आप सभी से माफ़ी मांगना चाहूँगा, क्योंकि अभी हम लोग कंटिन्यू बीपीएससी मेंस के लिए लगे हुए हैं, उसके लिए हम लोग कंटेंट डिलीवर कर रहे हैं अपने ऐप पे, अपने वेबसाइट पे के थ्रू, और हमारे Student Saathi ऐप पे आप लोग नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है। साथ ही साथ उनहत्तरवीं bpsc PT के लिए हम लोगों का complete complete NCERT based test series है, जो कि डिजाइन एंड डेवलप्ड है according to the examination point of view, और उसका भी लिंक हम लोगों ने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया। तो आप हमारे पीटी के टेस्ट सीरीज जो NCERT बेस्ड है उसको भी आप फॉलो कर सकते हो, और साथ ही साथ हमारा जो मेंस के लिए जो हमारे ऐप पे कोर्स लाइव है उसको भी आप लोग जाके एक बार चेकआउट कर सकते हो। और साथ ही साथ यूट्यूब पे भी हम लोग different different kind of content लाएंगे मेंस एग्जामिनेशन से पहले, मेंस एग्जामिनेशन के लिए। तो आइए हम लोग देखते हैं इसमें राज्य सरकार द्वारा, और जिन छात्रों ने, जिन साथियों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि बहुत ही स्टूडेंट फ्रेंडली कंटेंट और एजुकेशनल कंटेंट हमारे चैनल पे रेगुलरली अब मिलने वाला है आप लोगों को बहुत जल्द से। तो आप इसमें देख सकते हो राज्य सरकार द्वारा लागू की गई लागू चालू योजना के तहत बिहार लोक सेवा आयोग पटना द्वारा आयोजित अड़सठवीं प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा जिसका रिजल्ट आया है, जिसमें पैंतीस सौ नब्बे स्टूडेंट सफल भी हुए हैं, है ना, जो मेंस में अपीयर होंगे। होने वाले राज्य के अधिसूचित अत्यंत पिछड़ा वर्ग के स्थायी निवासी अभ्यर्थियों को एक मुश्त पचास हजार रुपए मात्र की प्रोत्साहन राशि प्रदान करने हेतु ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। ये आपका बीसीबीसी का जो ऑफिशियल वेबसाइट है, आपको कुछ नहीं करना है, गूगल पे जाके बीसीबीसी अगर आप सिर्फ टाइप करते हो तो आपका ऑफिशियल वेबसाइट आ जाएगा। वहां पे आपको न्यू रजिस्ट्रेशन फॉर्म, हम लोग पूरे वीडियो में भी बात करेंगे, न्यू रजिस्ट्रेशन फॉर्म का ऑप्शन आएगा, वहां से आप रजिस्टर कर सकते हो, जिसके बाद आपको एक user ID and password generate हो जाएगा एंड then आप यूजर आईडी पासवर्ड डाल के लॉगिन करके अपना पूरा फॉर्मेट जो है जिस हिसाब से डाला गया है सारा information, scan copies of all your documents आप जब सबमिट कर दोगे तो आपका ये सबमिशन हो जाएगा। तो यहाँ पे आप क्या क्या दिया गया है, अभ्यर्थी के लिए अर्हता एवं शर्तें क्या क्या है, तो बिहार राज्य का स्थायी निवासी होना चाहिए, परमानेंट डोमिसाइल आपका होना चाहिए बिहार का, only for the residents, permanent residents of Bihar के लिए ही योजना है। बिहार सरकार द्वारा अधिसूचित अत्यंत पिछड़ा वर्ग कोटि का सदस्य होना चाहिए, ठीक है। बीपीएससी द्वारा आयोजित अड़सठवीं संयुक्त प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा में उत्तीर्ण होना चाहिए। किसी भी अभ्यर्थियों की इस योजना का लाभ एक ही बार दे होगा, अगर आपने पहले भी इस योजना का लाभ उठा लिया है तो आपको इस बार ये नहीं मिलने वाला है, ठीक है। पूर्व में से किसी सरकारी लोक उपक्रम राज्य सरकार द्वारा वित्त संशोधित संस्थान की सेवा में कार्यरत नियोजित अभ्यर्थी को इस योजना का लाभ नहीं दिया जाएगा। अगर आप किसी गवर्नमेंट जॉब में हो तो आपको इस योजना का लाभ नहीं मिलेगा, ये यहाँ पे बताया जा रहा है। आगे बढ़ते हम लोग, आवेदन की प्रक्रिया क्या है इसमें आप देख लो, पूरा आपको हम लोग कंप्लीट प्रोसीजर देख रहे हैं बीसीबीसी के लिए। तो इसमें आप देख सकते हो विभागीय website H T T P S state dot Bihar dot G O V dot in, B C E B C welfare citizen. आप बीसीईबीसी वेलफेयर अगर गूगल पे टाइप करते हो बिहार गवर्नमेंट का तो ही इसका ऑफिशियल वेबसाइट आपको टॉप सर्च रिजल्ट पेज पे आपको दिख जाएगा। तो इस पर लॉगिन कर दिनांक 3 मई 2023 लास्ट डेट है, ये आपका इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। यहाँ पे 3 मई 2023 लास्ट डेट है तक ऑनलाइन निबंधन एवं आवेदन समर्पित किया जा सकता है। निर्धारित तिथि एवं समय के बाद प्राप्त आवेदन असामान्य समझे जाएंगे, किसी अन्य माध्यम से कोई भी आवेदन प्राप्त स्वीकार नहीं किए जाएंगे। मतलब बस आपका ऑनलाइन सबमिशन ही इसमें वैलिड है, आपको ऑनलाइन ही इसका फॉर्म भरना है और यही आपका वैलिड है। किसी अन्य सोर्स के थ्रू अगर आप फॉर्म सबमिट करते हो तो ये वैलिड नहीं होगा। निबंधन हेतु अभ्यर्थी द्वारा अनिवार्य रूप से फोटो, हस्ताक्षर, एडमिट कार्ड की स्वयं अभिप्रमाणित प्रति, जो आपका एडमिट कार्ड होगा BPSC examination जब आप अपियर्ड हुए होंगे पीटी में, तो जो एडमिट कार्ड होगा वो सेल्फ अटेस्टेड होना चाहिए, उसका स्कैन कॉपी होना चाहिए। यहाँ पे हम लोग डॉक्यूमेंट्स के बारे में बात कर रहे हैं। ये तो हो गया, आप इस पे जाओगे तो यहाँ जाके आप रजिस्ट्रेशन करने के बाद जो मैंने बताया login ID and password will be generated and after that आपको लॉगिन आईडी पासवर्ड डाल के लॉगिन करके वहाँ पे सारा आपको जितना भी डिटेल्स मांगा जा रहा है आपको देना है। अब क्या क्या जरूरी दस्तावेज है जो आपको चाहिए, तो ज़रूरी दस्तावेज में आप देख सकते हो कि फोटो, सिग्नेचर, एडमिट कार्ड की स्वयं अभिप्रमाणित प्रति, मतलब self attested copy of your admit card, जाति प्रमाण पत्र सक्षम प्राधिकार द्वारा निर्गत, आधार कार्ड आवासीय प्रमाण पत्र द्वारा निर्गत, स्वयं के नाम से एक्टिव बैंक खाता का पासबुक या हस्तांतरित रद्द किया हुआ चेक की स्कैंड प्रति, मतलब या तो कैंसिल चेक आपको अपलोड करना है या तो आपको पासबुक का आपको कवर अपलोड करना है जिसमें आपका बैंक का आईएफएससी कोड भी दिख रहा हो, जिसमें आपका बैंक अकाउंट नंबर, आपका नाम दिख रहा हो, वही वाला आपको स्कैन कॉपी देना है या फिर आपको कैंसिल चेक देना है, आपको डोमिसाइल देना होगा यानी कि आवासीय प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र भी आपको देना होगा और बैंक अकाउंट का डिटेल देना होगा क्योंकि आपका जो पेमेंट होगा वो आपके उसी बैंक अकाउंट में आएगा। ऑनलाइन पोर्टल पर अपलोड करना आवश्यक है, ठीक है। The best part, the main part, अभ्यर्थी के पास सक्रिय ईमेल आईडी होनी चाहिए, मतलब आपके पास एक एक्टिव ईमेल आईडी भी होना चाहिए क्योंकि इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो भी हैं वो आपके ईमेल आईडी पे ही आएंगे। लाइक आपका जो भी रजिस्ट्रेशन नंबर होगा या जो भी आपको एक यूनिक नंबर जो जनरेट होगा वो आपको आपके ईमेल आईडी पे ही होगा। अभ्यर्थियों को आवश्यक सूचना उनके ईमेल आईडी पर ही दी जाएगी। अभ्यर्थी अपने ईमेल को प्रक्रिया पूर्ण होने तक सक्रिय रखेंगे अधिकतम, तो ठीक है। आपको ऑनलाइन माध्यम से आवेदन करते समय अभ्यर्थियों को वांछित सभी सूचना सही सही अंकित करनी होगी, किसी भी त्रुटि की जिम्मेदारी अभ्यर्थी की होगी, इसमें कोई गलती की गुंजाइश नहीं करनी आपको। एक बार, दो बार, तीन बार आप लोग क्रॉस चेक करके ही फॉर्म भरिएगा क्योंकि एक अच्छा अमाउंट आपको मिल रहा है आगे के प्रिपरेशन में, आपको बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा। अगर आप अभी पीटी निकाल चुके हो तो आपके जो आने वाले एग्जामिनेशन से या फिर इंटरव्यू का प्रिपरेशन है वो काफ़ी अच्छे से आपको हो सकेगा, या फिर अगर इस बार आपका मेंस नहीं होता है तो आप आने वाले एग्जामिनेशन की अच्छी तैयारी कर सकते हो, है ना। पैसा हो तो क्या कुछ नहीं हो सकता। अभ्यर्थी द्वारा इस आशय का स्वघोषणा करना होगा जिसमें यह उल्लेख होगा कि उसके द्वारा पूर्व में किसी विभाग द्वारा Mukhyamantri Civil सेवा प्रोत्साहन योजना का लाभ नहीं लिया गया, जो मैंने बताया आपको। ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि 3 मई 2023 है एंड ऑफिशियल वेबसाइट आपकी है। आप गूगल पे भी आप बीसी बीसी करोगे तो आपका ऑफिशियल वेबसाइट आ जाएगा। विशेष जानकारी के लिए जो नंबर यहाँ पे है zero six one two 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 one four zero six, ये नंबर आप लोग नोट कर लो, zero six one two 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 one five four zero six, इस पे आप लोग अद्यतन जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अब आते हैं हम लोग महिलाओं के लिए कि क्या है, है ना, महिलाओं के लिए भी जानना बेहद ज़रूरी है। ये आप देख सकते हो, सबसे पहले एक आर्टिकल हम लोग ले लेते हैं जिसमें महिलाओं को किस आ, कैसे ये इस योजना का लाभ मिलेगा, क्योंकि महिला अभ्यर्थी के लिए भी ये योजना है तो उनको कैसे लाभ मिलेगा उसके बारे में हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पे इसके लिए भी जो ज़रूरी इन्फॉर्मेशन है उसके बारे में हम लोग चर्चा कर लेते हैं। आप देख सकते हो ये हम लोगों ने हिंदुस्तान का आर्टिकल निकाला है, हिंदुस्तान न्यूज़पेपर का। BPSC PT पास को मिलेंगी पचास हज़ार रुपये दस मई तक। इसका जो आवेदन का लास्ट डेट है ये बीसी ईबीसी के लिए जो था वो आपका था तीन मई तक, ठीक है, तीन मई तक बीसी ईबीसी के लिए था। एंड आपका ये जो महिलाओं के लिए जो आवेदन करना है बीसी ईबीसी को प्रोवाइड कर रहा था BC EBC department of Bihar government, है ना, अत्यंत पिछड़ा वर्ग विभाग जो है बिहार सरकार का वो प्रोवाइड कर रहा था, लेकिन महिलाओं को जो है महिला एवं बाल विकास विभाग द्वारा ये प्रोत्साहन राशि प्रोवाइड की जाएगी। तो यहाँ पे आप लोग इन्फॉर्मेशन देख सकते हो कि इसका जो लास्ट डेट है दस मई तक है, ठीक है। बिहार सरकार द्वारा सिविल सेवा प्रोत्साहन राशि योजना में आवेदन करने की तिथि जारी कर दी गई है। इस योजना के तहत इस योजना में अड़सठवीं पीटी परीक्षा में उत्तीर्ण सामान्य एवं पिछड़ा वर्ग की महिला अभ्यर्थी ऑनलाइन आवेदन कर सकेगी। मतलब ओबीसी एंड जनरल कैटेगरी की जो फीमेल कैंडिडेट्स है, the female candidates of OBC and general category will get the benefit of this योजना जो कि यहाँ पे दिया गया, जिन्होंने पीटी एग्जाम क्वालिफाई किया। इसका लास्ट डेट कब है भाई? तो इसका लास्ट डेट है दस मई, ठीक है। इसके पहले हम लोगों ने क्या देखा था? तो इसके पहले हम लोगों ने बीसी ईबीसी का जो लाभ के लिए जो था, एक्सट्रीम बैकवर्ड क्लासेस के लिए जो था, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए जो था, उसके बारे में हम लोगों ने जाना। उसमें तीन मई लास्ट डेट था और ये महिलाओं के लिए है और महिला जो सामान्य यानी कि जनरल और ओबीसी से जो बिलोंग करती है, जो महिलाएं जनरल एंड ओबीसी कैटेगरी से जो बिलोंग करती है उनके लिए है। और इसमें लास्ट डेट क्या है? तो इसमें लास्ट डेट आपका दस मई है। आगे इन्फॉर्मेशन हम लोग देखेंगे इसमें, इसमें क्या है आप पढ़ सकते हो, जो मैंने आपको बताया था वीडियो के स्टार्टिंग में ही, और मैंने आपको बोला भी था कि वीडियो के साथ बने रहिएगा क्योंकि इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको वीडियो के लास्ट तक दिया जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हो महिला एवं बाल विकास निगम बिहार द्वारा सिविल सेवा प्रोत्साहन राशि योजना में ऑनलाइन आवेदन करने की तिथि जारी कर दी गई है। थोड़ा इसको हम लोग बड़ा कर लेते हैं ताकि और भी अच्छे से रीडेबल हो। इस योजना के तहत बिहार लोक सेवा आयोग की अड़सठवीं संयुक्त प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा में उत्तीर्ण, साफ साफ लिखा हुआ है यहाँ पे, सब चीज क्लियर है, कोई यहाँ पे डाउट नहीं होना चाहिए। उत्तीर्ण सामान्य एवं पिछड़ा वर्ग की महिला अभ्यर्थी ऑनलाइन आवेदन करेंगी, ठीक है। आवेदन की अंतिम तिथि 10 मई रखी गई है। सारी शर्तें पूरी करने पर निगम द्वारा अभ्यर्थी को पचास हजार रुपए का प्रोत्साहन राशि दिया जाएगा। इस प्रोत्साहन राशि के लिए बिहार का स्थायी निवासी होना आवश्यक है। इसके लिए क्या-क्या क्राइटेरिया उसको भी हम लोग देख लेते हैं। तो इसमें भी आपका बिहार का परमानेंट डोमिसाइल होना आवश्यक है। इसके अलावा अभ्यर्थी बिहार सरकार के अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति या अन्य पिछड़ा वर्ग श्रेणी में नहीं आना चाहिए, यानी कि शेड्यूल्ड कास्ट, शेड्यूल्ड ट्राइब के लिए यह योजना नहीं है जो बाल एवं महिला कल्याण विभाग द्वारा जो प्रोवाइड कराया जा रहा है जनरल एंड ओबीसी की छात्राओं को, उसमें आपका एससी एसटी होना अगर आप हैं तो ये योजना आपके लिए नहीं है। आप अगर सामान्य और पिछड़ा वर्ग की महिला है या आप छात्रा है तो आपको ये योजना का लाभ मिलेगा। पूर्व में किसी भी सरकारी लोक उपक्रम राज्य सरकार में कार्यरत नहीं हो, सरकारी कोई भी नौकरी नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो ये महिला के लिए है। अब इसमें एक हेल्पलाइन नंबर है जो मैं आपको यहाँ पे जारी कर देता हूँ। इसमें क्या है ना कि जो भी आप लोगों ने फॉर्म भरने टाइम जो ईमेल आईडी दिया होगा उस पर आपको सारा इन्फॉर्मेशन आएगा, ठीक है। Important information will be shared on the relevant email ID. Email ID पे आपको सारी जानकारी दे दी जाएगी। एक तो ये हो गया इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन। और 2022 में जो है, 2022 में मतलब इसके पिछले साल जो है नौ सौ सैंतीस, नौ सौ सैंतीस छात्राओं को इसका लाभ मिला है, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि मतलब किसी को नहीं, नौ सौ सैंतीस छात्राओं ने इसका लाभ लिया है सन 2022 में। पिछला जो एग्जामिनेशन का जब रिजल्ट हुआ था तो उसमें 2022 में नौ सौ सैंतीस महिला अभ्यर्थियों को मिला था पचास हज़ार रुपये का प्रोत्साहन राशि। और एक इन्फॉर्मेशन कि ये तो एक ईमेल आईडी आपका होना, ईमेल आईडी पे आपको सारा इन्फॉर्मेशन मिलेगा। महिला अगर सामान्य वर्ग और पिछड़ा वर्ग की हो तो, अगर आपने अड़सठवीं पीटी एग्जाम क्वालिफाई किया तो क्राइटेरिया इज द सेम जो आपका बीसी बीसी के लिए था कि आपको बिहार सरकार का परमानेंट रेसिडेंट होना चाहिए, साथ ही साथ आपको कहीं सरकारी जॉब ना हो और इसके पहले आपने इस प्रोत्साहन राशि का लाभ नहीं उठाया हो। और एक मैं हेल्पलाइन नंबर है जो मैं यहाँ पर डाल देता हूँ, अगर ज़्यादा इन्फॉर्मेशन चाहिए, अगर आपको लग रहा है कि इस वीडियो में मैं आपको पूरा इन्फॉर्मेशन नहीं दे पाया तो ज़्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए ये हेल्पलाइन नंबर है बिहार सरकार द्वारा जारी किया गया, महिला एवं बाल विकास विभाग द्वारा, महिला एवं बाल विकास निगम द्वारा ये जो है हेल्पलाइन नंबर जो है जारी किया गया है उन छात्र उन छात्राओं के लिए जिन, जिनको इस योजना का लाभ उठाना है, जिन्होंने अड़सठवीं पीटी क्वालिफाई किया। तो नंबर है zero six one two two five zero six zero six eight, zero six one two two five zero six zero six eight, ये आपका हेल्पलाइन नंबर है। इस पे आप जाके जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो ये था हमारा कंप्लीट इन्फॉर्मेशन। पहले वाले वीडियो में हम लोगों ने बीसी एंड ईबीसी के लिए देखा, दूसरे वाले वीडियो में हम लोगों ने सामान्य एवं पिछड़ा वर्ग की महिला छात्रा या उन छात्राओं के लिए देखा जिन्होंने बीपीएससी अड़सठवीं पीटी सक्सेसफुली क्वालिफाई किया। और इसके पहले हम लोगों ने पिछड़ा एवं अति पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग द्वारा जो प्रोत्साहन राशि जो प्रोवाइड किया जा रहा है उसके बारे में देखा। तो आशा करते हैं कि आपको ये पूरा कंटेंट हमारा पसंद आया हो। दोनों के लिए हम लोगों ने आपको जो नंबर जारी किया गया है उनके रेलेवेंट आयोग द्वारा, वो हमने आपको यहाँ पे बता दिया क्या प्रोसीजर है, फॉर्म कैसे भरना है, क्या आपको डॉक्यूमेंट चाहिए और क्या-क्या आपको क्राइटेरिया फुलफिल करना है, वो सब हमने आपको जानकारी दी। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए।
अगर जो लोग उनहत्तरवीं के लिए भी तैयारी कर रहे हैं उनको भी इस योजना के बारे में बताइए, ताकि एक और मोटिवेशनल एलिमेंट उनको मिले कि हाँ सरकार हमें प्रोत्साहित कर रही है इस योजना के थ्रू, तो हम लोग अच्छे से तैयारी करें अपने प्रीलिम्स एग्जामिनेशन के लिए, क्योंकि प्रीलिम्स आप क्वालिफाई करते हो तो आपको ये प्रोत्साहन राशि मिलता है, जिससे आप आने वाले एग्जाम्स के लिए यानी कि इंटरव्यूज के लिए, मेंस एग्जामिनेशन के लिए अच्छे से तैयारी कर सको। तो ये आप जो जान रहे हैं उनके लिए तो सही है, और जो लोग उनहत्तरवीं पीटी के लिए भी प्रिपरेशन करना चाहते हैं या जो लोग उनहत्तरवीं पीटी के लिए प्रिपरेशन करने के लिए इच्छुक है उनको भी इस योजना के बारे में बताइए। तो आशा करते हैं आपको पसंद आया हो। पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को। And thanks for watching this entire video. Thank you so much.